हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ Anamika Singh, Karim city college Mango campus से। तो आज हम semester 4 इंक्लूसिव education का यूनिट 1 का सेकंड बुलेट पढ़ेंगे। जैसा आप लोगों को पता है, फर्स्ट बुलेट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है विभिन्न वीडियो के माध्यम से। अब हम लोग उसका सेकंड बुलेट पढ़ेंगे और सेकंड बुलेट में पूरा हेडिंग यही दिया हुआ है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, inclusion in education a human right. अब human right में भी ब्रैकेट में देखिए, right to access, equality and quality education. Human right क्या होता है? मानव अधिकार। यहाँ पे education को मानव अधिकार के रूप में बताया गया है। मानव अधिकार जिस जिसमें यह आता है कि education शिक्षा तक सबकी पहुँच होनी चाहिए। education के क्षेत्र में सब इक्वल होने चाहिए, मतलब समानता होनी चाहिए। और क्वालिटी education तो आप जानते हैं, मतलब सिर्फ पहुँच और समानता ही नहीं होनी चाहिए, education का जो स्तर है वो भी बहुत अच्छे तरह का होना चाहिए, मतलब उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो यहाँ पे इंक्लूजन इन education, सबसे पहली बात आप लोग को ये जान लेना चाहिए कि जहाँ हम लोग इंक्लूजन की बातें कर रहे हैं वहाँ पे हम लोगों ने आ, सभी प्रकार के बच्चों को इंक्लूड करने की बात की है। सभी प्रकार के बच्चों मतलब कि डिसेबल स्टूडेंट्स की भी बात की जा रही है। डिसेबिलिटी से जो आ, बच्चे सफ़र कर रहे हैं, विभिन्न प्रकार के डिसेबिलिटी से जो बच्चे सफ़र कर रहे हैं, दिव्यांग बच्चे, उन सबको इसमें इंक्लूड करने की बात की गई है। और ये सिर्फ इंक्लूजन ही नहीं है, यह उनका अधिकार है, मानव अधिकार है। तो इसके बारे में बातें हम लोग आगे और भी करेंगे। इसका इंट्रोडक्शन सबसे पहले आप देख लीजिए। ये भी बात यहाँ पे जान लेने वाली है कि इंक्लूजन इन education हम लोग सिर्फ इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में नहीं जान रहे हैं। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग यही जानेंगे जैसे कि आर्टिकल 21 ए है जो हमको राइट टू education एक्ट के बारे में बताता है, वह है, या उसके पहले का क्या सीन था कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो थे उनके अंतर्गत आता था हमारा education, जो राज्यों के ऊपर सब छोड़ दिया गया था, लेकिन धीरे धीरे इसमें भी विकास हुआ और अब फंडामेंटल राइट बन गया है।
इतना तो आप लोग जानते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ जानेंगे एक ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। पूरा विश्व में इस प्रकार के जो बच्चे हैं, जो दिव्यांग बच्चे हैं, उनको, उनका समावेशन कैसे हो, उनको सभी बच्चों को यह मानव अधिकार के रूप में कैसे प्राप्त हो, कोई भी बच्चा इससे वंचित न रहे। इसके लिए बहुत सारे उपाय किए गए। स्पेशली जो यूनाइटेड नेशंस हैं उसने बहुत सारे काम किए हैं इस प्रकार के, इन प्रकार के बच्चों को हर प्रकार का फैसिलिटी देने के लिए। तो आगे चलिए देखिए क्या है इंट्रोडक्शन में। देखिए, since education is a human right, so inclusion in education is important so that each individual irrespective of their disability or any other kind of discrimination can be provided education. जैसा कि मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेन कर दिया था कि यह human right है और सभी बच्चों का इंक्लूज़न होना चाहिए, यह इम्पोर्टेंट है, चाहे वो बालक किसी भी किसी भी प्रकार के डिसेबिलिटी से ग्रसित हो, उनमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा और सभी बच्चों को education दिया जाएगा। Provision for inclusion in education. अब इंक्लू education में शिक्षा में इंक्लूजन के लिए किस प्रकार का प्रोविज़न किया गया है? आप लोगों ने पहले भी 2009 का राइट टू education एक्ट पढ़ा ही होगा। उसमें क्या बताया गया है? The right of children to free and compulsory education act 2009 passed by the parliament requires the state to provide free and compulsory education to all the children from the age of 6 to 14. यह वही बात है जो आप लोगों को पता है पहले से। यह राइट टू education एक्ट के बारे में यहाँ बात की गई है, जिसमें सिक्स टू फोर्टीन ईयर के सभी बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी education देने की बात की है। ये हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहे हैं अभी। ये पहले राज्यसभा में इसको, इस बिल को लाया गया और वहाँ से पास होकर फिर यह फर्स्ट अप्रैल 2010 को यह एक प्रकार से फंडामेंटल राइट बन गया हम सभी देशवासियों के लिए। तो देखिए, ये इस जो पैराग्राफ में है दो प्रकार के प्रश्न हैं। एक तो ये बिल कब लाया गया और दूसरा यह कब इन्फोर्स हुआ।
फोर फोर्थ अगस्त 2019 को यह बिल लाया गया और फर्स्ट अप्रैल 2010 को इसे इन्फोर्स किया गया। मतलब फर्स्ट अप्रैल 2010 को ही इसको लागू हुआ माना जाता है। इसमें और क्या बातें की गई हैं कि जो भी बालक डिसेबिलिटी से ग्रसित है वो उनको फ्री और कंपलसरी एलिमेंट्री education मिल सके, वो सब प्राप्त कर सके, यह चैप्टर फाइव में, इस एक्ट के चैप्टर फाइव में बताया गया है। ये जो एक्ट है इसमें भी बहुत सारे अध्याय हैं, बहुत सारे चैप्टर्स हैं। किसमें? ट्वेंटी वन ए में। ट्वेंटी वन ए जो हमारा संशोधन अधिनियम जो 2002 में पारित हुआ था, यह एटी सिक्सवां संशोधन अधिनियम है जो 2002 में पारित हुआ और उसी संशोधन अधिनियम के आलोक में, मतलब रूट वहीं से शुरू होता है जब 2010 में आरटीई एक्ट बना। आगे देखते हैं। Right to Education Act promotes inclusive education in the following way. यहाँ पे अब राइट टू education कैसे प्रमोट कर रहा है इंक्लूसिव education से, यहाँ हम लोग राइट टू एक्सेस के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे। राइट टू एक्सेस का मतलब शिक्षा सर्वसुलभ हो, सर्वसुलभ मतलब सबकी पहुँच के अंतर्गत हो। इसमें ये ये इस प्रकार की बातें की गई हैं। To ensure that every child with a disability has access to free education in an appropriate environment till he she attains the age of 18 years. यह आप लोगों ने इंक्लूसिव education में पढ़ा है कि अगर कोई छात्र डिसेबिलिटी से प्रभावित है तो उसके लिए 18 इयर्स का बाउंडेशन है, नॉट 14 इयर्स। उसी प्रकार के इंटीग्रेशन को महत्व देना है। कोई भी बच्चा डिसेबिलिटी से ग्रसित हो तो उसको एक नॉर्मल स्कूल, एक नॉर्मल इन्वायरमेंट देना है। उसके अलावा promote settling up special schools in government. उस अगर कुछ नीड है, कुछ स्पेशल education का नीड है, अगर डिसेबल बच्चों के लिए कुछ भी उस प्रकार का ज़रूरत है तो सरकार उन सभी ज़रूरतों को ध्यान में रख के इस प्रकार की स्कूल में व्यवस्था करेगी कि सभी बच्चों का, सभी बालकों का उनका समावेशन हो सके स्कूल में और वह शिक्षा प्राप्त कर सकें। उसके अतिरिक्त स्कूल्स को इक्विप करना है अगर बच्चों को, बच्चों की आवश्यकता के अनुसार, अगर उनको इस प्रकार का कुछ ट्रेनिंग भी देना है, लाइक वोकेशनल ट्रेनिंग टाइप का, और उसके अलावा इस प्रकार का कुछ प्रबंध करना है, अगर टूल्स देना है कि बच्चे उसका प्रयोग करके और भी अपने आप को डेवलपमेंट की ओर ले जा सके, उनका ऑल राउंड डेवलपमेंट हो और उनका समावेशन हो सके और वो एक नॉर्मल बच्चे जैसा फीलिंग कर सके, वो फील करे कि वो भी नॉर्मल हैं। Provision for inclusion in education as per the UN Convention on the Rights of Person and Disabilities. या अब हम लोग यूएन यूनाइटेड नेशंस के कॉन्टेक्स्ट में जानेंगे कि जो यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन हुआ था उसमें क्या बोला गया है डिसेबिलिटीज़ के ऊपर या डिसेबल बच्चों को कैसे इंक्लूड किया जाएगा। तो यूएन ने भी ये बात को बहुत अच्छे से रिकॉग्नाइज़ किया है कि कोई भी बालक, चाहे वो फिजिकली, सोशली, इकोनॉमिकली या कल्चरली किसी भी इन्वायरमेंट से आता है, उसका हेल्थ कैसा भी हो, उसका बैकग्राउंड कैसा भी हो, उसको हर वो हर प्रकार के सुविधा को एंजॉय करें। एक प्रकार से जो human right है और फंडामेंटल जो बेसिक फ्रीडम है लाइफ का, हर एक बच्चा उसको एंजॉय करे। मतलब वो किसी भी प्रकार के डाइवर्सिटी से आ रहा हो, वो किसी भी प्रकार के सोशल बैकग्राउंड से आ रहा है, लेकिन वो हर अपनी डिसेबिलिटी के साथ वो हर चीज़ को अच्छे से एंजॉय करेगा और लाइफ को बहुत अच्छे से जिएगा। वो human right को का प्रयोग करेगा और वो एक फंडामेंटल फ्रीडम जो एक बेसिक आज़ादी होता है लाइफ को, वो अपने आप को अलग नहीं समझेगा, वो सामान्य बच्चा जैसा ही अपने आप को समझेगा और हर लाइफ का हर स्टेज को एंजॉय करेगा। यूएन कन्वेंशन का 24 जो आर्टिकल है वह इस प्रकार की बातें करता है और इन प्रकार के बालकों का, का जो education है उसको प्रोटेक्ट करने की बात करता है। मतलब उनको हर हाल में शिक्षा दी जाएगी, उनका उनका शिक्षा का अधिकार किसी के द्वारा लिया नहीं जाएगा, चाहे वो किसी भी तरह के डिसेबिलिटी से ग्रसित हो। आगे, It proclaims the right to inclusive education and prescribes the steps that have to be taken seriously. UN का जो ये कन्वेंशन हुआ था उसमें इस बात पर बहुत जोर दिया गया कि हमें उस प्रकार के सभी उपाय करने हैं जो इन बालकों को, इन बच्चों के अधिकार की रक्षा करें और उन्हें एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए उनको सपोर्ट करें। उनको ये एक नॉर्मल लाइफ, एक सामान्य बच्चों का लाइफ बताने के लिए प्रेरित करें। पहली बात मैं बता दूं कि ये जो टॉपिक है हमारा, ये दो लेक्चर में होगा। ये उसका फर्स्ट पार्ट आप लोग अभी देख रहे हैं। उस, उसमें आप लोगों ने education as fundamental right आप लोग देखें या human right जिसको अभी आप लोगों ने पढ़ा, वो human right है। human right के अंतर्गत human right मतलब मानव अधिकार, हर एक व्यक्ति का अधिकार है, जैसे जीने का अधिकार है उसी तरह हर एक व्यक्ति को शिक्षा का अधिकार भी प्राप्त है। उसमें अभी तक हम लोगों ने राइट टू एक्सेस पढ़ा है। राइट टू एक्सेस मतलब शिक्षा सबके लिए सुलभ हो। सुलभ मतलब कि पहुंच में हो, हमारे अंदर में हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का बच्चा हो, किसी भी इन्वायरमेंट से वो आता हो, गरीब हो अमीर हो, जिस प्रकार का भी लैंग्वेज बोलता है, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी हो, वो दिव्यांग हो, वो बोलने में हकलाता हो, उसको सुनने में प्रॉब्लम है, लेकिन सभी का यहाँ पे इंक्लूजन होना आवश्यक है। तो ये पार्ट आपका कंटिन्यू होगा नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए thank you.